अगर आप एक स्टूडेंट हैं और बिना पैसे इन्वेस्ट किए एक side hustle करना चाहते हैं या फिर एक साइड बिजनेस खोलना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। ड्रॉप शिपिंग, कॉपीराइटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग जैसे बिजनेसेस में लोगों की भीड़ लग चुकी है, लेकिन एक बिजनेस मॉडल ऐसा है जो अभी इंडिया के अंदर सिर्फ ग्रो ही हो रहा है और लोग ऑलरेडी उससे लाखों कमा रहे हैं। यह बिजनेस है print on demand का, लेकिन जो मॉडल मैं आपको बताने वाला हूं उसमें आपको पैसे खर्च करने की जरूरत ही नहीं है। ना आपको इन्वेंट्री खोलनी है, ना पैकेजिंग करनी है, ना डिलीवरी का झंझट है। आपको बस एक काम आना चाहिए, T-shirt डिजाइन करने का। अगर आपको वो भी नहीं आता तो डरिए मत। इस वीडियो को देखने के बाद T-shirt designing आपके लिए बच्चों का खेल बन जाएगी। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि इस बिजनेस मॉडल को कैरी आउट करने के लिए आपको किन-किन वेबसाइट्स की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले है Etsy। ये वो वेबसाइट है जहां पे आप अपने शर्ट्स या क्लोथ्स या एक्सेसरीज को डिजाइन करने के बाद अपलोड करेंगे और आपको जो भी सेल्स आएगी वो यहीं से आएगी। सबसे अच्छी बात यह है कि इस वेबसाइट पे हंड्रेड और मिलियन से भी ज्यादा कस्टमर्स हैं, जिनमें से मेजर कस्टमर्स तो क्लोज के लिए ही हैं। साथ ही ये एक इंटरनेशनल वेबसाइट है, यानी कि आप यहाँ पे फॉरेनर्स को भी अपने कपड़े बेच सकते हैं। इसका मतलब है कि आप अपने आर एस टू हंड्रेड की T-shirt को आर एस टू हजार में बेच सकते हैं और लोग ऐसा कर भी रहे हैं। अगर आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तीन हजार से लेकर पांच हजार तक की T-shirt भी बिक रही है। अगर अब हम भी कुछ ऐसा ही फनी डिजाइन करेंगे बेचने के लिए। designing के लिए जो वेबसाइट मैं आपको रेफर करूंगा वो है Kittl। मुझे पता है आप में से काफी सारे लोग कैनवा यूजर्स हैं, लेकिन designing पर्पस के लिए Kittl ज्यादा बेहतर ऑप्शन है। ऐसा क्यों है वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाने वाला हूं। अगर आपको Kittl यूज करना नहीं भी आता है तो डरिए मत, इसका इंटरफेस काफी ज्यादा आसान है और सिर्फ इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आप काफी अच्छे डिजाइन क्रिएट करना स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से Kittl की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। लॉग इन करने के बाद आपको एक ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आप होम स्क्रीन को ही थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक से एक ऑलरेडी बिल्ट इन टेम्पलेट्स मिल जाएंगे अलग-अलग चीजों के लिए। और यही खास बात है Kittl की, यहाँ के सारे टेम्पलेट्स काफी ज्यादा यूनिक हैं, यूजफुल हैं और साथ में ट्रेंड के हिसाब से बनाए गए हैं। ऊपर वापस आने के बाद आपको कैटेगरी भी मिल जाएगी जिस भी चीज को आप डिजाइन करना चाहते हैं उसके लिए। टॉप लेफ्ट कॉर्नर में आपको काफी सारे टूल्स मिल जाएंगे जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं डिजाइन करते टाइम, और इनमें से काफी सारे टूल्स तो एआई से रिलेटेड हैं जिनका इस्तेमाल करके मैं आपको वीडियो में आगे दिखाने वाला हूं। साथ ही Kittl ने आपको एक लर्न टैब भी दिया है जिससे आप उनके ब्लॉग्स को देख सकते हैं और ट्यूटोरियल भी देख सकते हैं। अब हम अपनी designing को शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको एक न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, जिसके बाद आपको एक नया टैब ओपन हो जाएगा जहां पे आपको सबसे पहले डायमेंशन सेलेक्ट करनी है अपनी कैनवास की। मेक श्योर आपने विड्थ में 45 रखा हो और हाइट में फाइव फोर हंड्रेड, क्योंकि यही एक T-shirt डिजाइन की परफेक्ट साइज होती है। इसके बाद आपको क्रिएट पे क्लिक कर देना है और आपका एक नया कैनवास खुल जाएगा। लेकिन आपका कैनवास कहीं ना कहीं जूम्ड इन होगा तो आप उस चीज को यहां से ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट को नाम दे देते हैं ताकि ये कहीं घूम ना हो जाए। अब स्क्रीन की लेफ्ट साइड में आपको काफी सारे टूल्स के आइकन दिख जाएंगे और हम इन्हीं का इस्तेमाल करके अपने डिजाइन को बनाने वाले हैं। टॉप राइट कॉर्नर में आपको मॉकअप, प्रिंट और डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि अपने नाम से ही बता रहे हैं कि उनका काम क्या है। Kittl पे आप दो तरह से डिजाइन बना सकते हैं, या तो ऑलरेडी बिल्ट इन टेम्पलेट का इस्तेमाल करके आप अपना कुछ यूनिक क्रिएट कर सकते हैं, या फिर टोटली बिगिनिंग से कुछ क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको एक एक करके दोनों मेथड से कुछ बना के दिखाने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको टेम्पलेट से डिजाइन बना के दिखाता हूं ताकि आपको Kittl का थोड़ा इंटरफेस समझ आ जाए और इसके टूल्स को इस्तेमाल करना भी आ जाए। इसके लिए मैं लेफ्ट हैंड साइड पे जो टूल्स दिए गए हैं उनमें से टेम्पलेट वाले टैब पे चला जाऊंगा और वहां पे जाके काफी सारे टेम्पलेट्स खुल जाएंगे। आप यहाँ किसी भी स्पेसिफिक टाइप का टेम्पलेट ढूंढ सकते हैं या सर्च बार में लिख के उसे सर्च आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन भी दिए गए हैं जैसे कि विंटेज या टाइपोग्राफी। मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे ऑलरेडी कितने सही डिजाइन्स पड़े हुए हैं जो कि आप अपने T-shirt पे प्रिंट करवा सकते हैं। ऐसे डिजाइन्स आपको कैनवा पे मुश्किल से ही मिलेंगे, इसलिए मैंने आपको Kittl रेफर किया था। अब किसी भी टेम्पलेट को चूज करने से पहले मैंने सोचा कि T-shirt का कलर चूज कर लेता हूं। इसके लिए आपको बस कैनवास पे क्लिक करना है और आपके पास में एक सेटिंग का बॉक्स खुल जाएगा जहां से आप अपने डायमेंशन को चेंज कर सेलेक्ट करनी है अपनी कैनवास की और साथ ही आप ओपेसिटी वगैरह को भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहां से पहले मैं अपने बैकग्राउंड को ब्लैक कर देता हूं। नीचे आपको कलर पैलेट भी दिए गए हैं जिनका इस्तेमाल करना मैं आपको आगे सिखाऊंगा। ये काफी सही टूल है अगर आप designing कर रहे हैं। थोड़ा सा राइट हैंड साइड पे आपको लेयर्स का ऑप्शन भी दिया गया है जहां से आप अपने हर एक एलिमेंट को लेयर के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। अब हम टेम्पलेट में जाते हैं और फनी T-shirt सर्च करते हैं क्योंकि हमें उसी तरह की कुछ T-shirt बनानी है। यहाँ पे मुझे काफी अच्छे और यूनिक टेम्पलेट्स मिल रहे थे, लेकिन मुझे ये वाला अच्छा लगा तो मैं इस पे क्लिक करूंगा। इसके बाद ये मुझसे पूछेगा कि टेम्पलेट आपको इसी प्रोजेक्ट पे चाहिए या फिर एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। यहाँ पे मैं इस टेम्पलेट को एक नए टैब में ओपन कर लूंगा। जैसे ही मैंने टेम्पलेट ओपन किया, मैंने देखा कि इसमें पहले से ही काफी अच्छे एलिमेंट्स और टेक्स्ट थे। अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे आप इसे अपनी पसंद के हिसाब से एडिट कर सकते हैं। प्रोजेक्ट बैन जान के बाद हम इसे print on demand के वेबसाइट पर सेल कर देंगे। अगर आपको अपलोड करने का वीडियो चाहिए तो कमेंट में पार्ट टू लिखे। यह पूरा प्रोसेस बिल्कुल फ्री है और आपको किसी भी तरह की इन्वेंट्री या डिलीवरी की झंझट से मुक्त करता है। तो देर किस बात की, आज ही अपना डिजाइन बनाएं और print on demand business से लाखों कमाना शुरू करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करके बताएं कि आप अगली वीडियो में क्या देखना चाहेंगे।